नमस्कार, मैं shambhu kumar singh और आप देख रहे हैं National Dastak. आपको पता है, जातिवाद के खिलाफ अमेरिका में कानून बन गया, लगभग 22 यूनिवर्सिटीज सिएटल में और अब टोरंटो में भी कानून बन गया है, कनाडा में। सोचिए कौन लोग हैं जो अचार और जाति लेके घूम रहे हैं। और भारत का ये पत्रकार है, इसका नाम है मनीष कश्यप। ये लगातार झूठ फैला रहा था, अब तेजस्वी यादव को धमकी दे रहा है। वो तमाम बड़ी खबरें जो आज सोशल मीडिया पर वायरल है, मैं आपके लिए लेकर आया हूँ और ये वो खबरें हैं जो आपको जानना ज़रूरी है, तो एक एक करके देखते जाइए। ये मनीष कश्यप का सोशल मीडिया पर आज बहुत ज़्यादा ट्विटर ट्रेंड हो रहे हैं। तमिलनाडु और बिहार के लोगों के बीच नफरत फैलाने, बदनाम करने के चक्कर में इन्होंने फेक वीडियो डाले, एक दो नहीं, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक, कई सारे वीडियो डाले हैं, जिसकी वजह से अब तमिलनाडु की पुलिस और बिहार की पुलिस इनको ढूंढ रही है। तमिलनाडु पुलिस की माने तो उन्होंने 11 लोगों पर कंप्लेन दर्ज किया है, जिसमें भोपाल, दिल्ली, बेंगलुरु और पटना में उनकी पुलिस बैठी हुई है। वहीं बिहार पुलिस ने भी जांच पड़ताल के बाद मनीष कश्यप के खिलाफ केस दर्ज किया है। मनीष कश्यप का कहना है कि मुझे फंसाया जा रहा है और मैं जनता की आवाज़ उठा रहा हूँ। क्या फेक वीडियो डालना जनता की आवाज़ है? फिलहाल ये पॉलिटिकल भी हो रहे हैं और ये भगवा रंग का इस्तेमाल कर रहे हैं और तेजस्वी यादव के बारे में कह रहे हैं कि हम आपको मुख्यमंत्री नहीं बनने देंगे। ये भी खबर है। जाकिर अली त्यागी जो अ, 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 पत्रकार हैं, उन्होंने शुभम शुक्ला, ये भी फेक न्यूज़ फैलाने के मामले में इन पर भी केस दर्ज हुआ है। शुभम शुक्ला को जाकिर अली त्यागी ने सोशल मीडिया पर कहा है कि इनको माफ़ कर दिया जाए। और ये देखिए, महिला दिवस के अवसर पर गुजरात के राजकोट में महिलाओं द्वारा महिला के बलात्कार के आरोप, आशाराम आरोपी नहीं है, ये किसी ने गलत लिखा है, जगदीश पंचाल ने। आसाराम दोषी साबित हो चुके हैं, उनके पक्ष में भी रैलियां निकल रही है। और स्वांग, स्वामी प्रसाद मौर्य ने संघ प्रमुख पर बड़ा हमला बोला है। संघ प्रमुख भागवत जी का यह कहना कि अंग्रेजों के आने से पहले 70% भारत के लोग शिक्षित थे, सरासर झूठ है। अंग्रेजी शासन के पहले समस्त नारी एवं शूद्र समाज को पढ़ने का अधिकार ही नहीं था। नारी शूद्रों ने धियाताम, नारी शूद्रों न धियाताम अस्तु, 70% लोग नहीं अपितु 70% ब्राह्मण शिक्षित थे, जो देश का मानक नहीं हो सकता है। तो सोचिए, इस देश में शूद्रों और अछूतों को पढ़ने का अधिकार अंग्रेजों के आने के बाद मिला। अलबरेनू की मानो तो वैश्यों को भी, जो 11वीं सदी की किताब है, उसमें वैश्यों को भी पढ़ने का अधिकार नहीं था। ये वही अराजक तत्व है जिन्होंने सेल्फी पॉइंट तोड़कर अपनी होली मनाई है। न तो हेलमेट पहना, न एक बाइक पर 5 लोग हैं। ये देखिए, इस तरह से भी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल आए हैं। और अगेन फेक न्यूज़, सोचिए, इस शख्स का नाम है सिंटू तिवारी। ये राज संपूर्ण क्रांति एक्सप्रेस के वीडियो को तमिलनाडु का टीटी बता रहा है, जबकि ये दिल्ली से पटना या पटना से दिल्ली वाली संपूर्ण क्रांति है।
और ये राजेश एसपी ने ट्वीट किया है, मनीष कश्यप पर अब तक पाँच से छः मुकदमे मुकदमे दर्ज हैं और BJP के वो चहेते पत्रकार माने जाते हैं। और ये वो वीडियो देखिए, पहली तस्वीर जिसमें ये पत्रकार बना है और दूसरी तस्वीर जिसमें ये पीड़ित बना है। ये मजाक के लिए वीडियो बनाया गया था, इसको भी मनीष कश्यप ने ओरिजिनल कहा। दिलीप मंडल ने कहा कि मनीष कश्यप अपना वीडियो ट्वीट कर रहे हैं और उन पर केस दर्ज हुआ है, उनकी गिरफ्तारी होनी चाहिए। वही मनीष कश्यप ने धमकी दी है कि मैं सरकार को देख लूँगा। तो सोचिए सोशल मीडिया पर ये देखिए, जो काम नादिर शाह लुटेरे ने नहीं किया वह काम मामा सरकार कर रही है। विद्युत विभाग जिला टीकमगढ़ में देखिए सोशल मीडिया पर ये वीडियो वायरल है। टीकमगढ़ में पीयूष बेवले ने ट्वीट किया है, चंदेरा क्षेत्र में किसानों के सामान को जब्त कर लिया गया है। ये भी सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा वायरल खबर है। और तारिक अनवर तारिक अनवर चंपारनी ने मनीष कश्यप के बारे में कहा कि गुर्गे ने ही बेतिया के मेडिकल कॉलेज लेड लॉर्ड एडविन में मूर्ति तोड़ा था और उसके बाद इनकी गिरफ्तारी भी हुई थी। और ये है अल्लाह देश के सभी मुसलमानों को मौलाना अरशद मदनी साहब दमात बरकताहू के कदमों पर चलाए। ये मुस्लिम समाज के कोई बड़े नेता हैं, अली सोहराब ने ट्वीट किया है, जो लगातार विदेश रहते हैं और कई गैर संवैधानिक ट्वीट भी इनके आते हैं। इन्होंने ये वीडियो शेयर किया है कि किस तरह से आरएसएस से मुसलमान के बड़े नेताओं, मुस्लिम बड़े मुस्लिम नेताओं के संपर्क हैं। ये भी सोशल मीडिया पर वायरल है। और सोचिए किस तरह से दिल्ली में लगभग पैंतीस हजार माम, Delhi police got over thirty five के कंप्लेंट्स ऑन होली। होली के दिन पैंतीस हजार मामले मिले हैं। अमूमन चौबीस हजार भी मामले अमूमन रोज़ मिलते हैं दिल्ली पुलिस को, जिसमें होली के दिन थोड़ा बढ़ गया था, मतलब कि लगभग छः हज़ार मामले जो हैं एक्स्ट्रा मिले हैं। ये भी सोशल मीडिया पर बहुत वायरल खबर है। और ये देखिए किस तरह से आज सबसे ज़्यादा ये मनीष कश्यप के वीडियो वायरल हो रहा है, इसमें संघ के साथ वो मिले हैं और वो जानबूझकर ये सब कर रहे थे, नफरत फैला रहे हैं, BJP का झंडा लिए हुए हैं। और कनाडा के सबसे बड़े शहर टोरंटो के स्कूल में बोर्ड ने जाति भेदभाव पर पाबंदी लगा दी है। तो जाति जो है वो कहीं जाति नहीं है। कनाडा के स्कूलों में जाति आधार पर भेदभाव करना हुआ गैरकानूनी। कनाडा के सबसे बड़े स्कूल टोरंटो डिस्ट्रिक्ट स्कूल ने कानून पास किया है। प्रधानमंत्री modi आज मोटेरा स्टेडियम में थे। 80 करोड़ गरीब लोग को रोशन, राशन और बढ़ती महंगाई पर कभी बात करेंगे, दीपक शर्मा ने तंज किया है। और ब्राह्मण जाति के निर्माण, प्रचार और फायदा ऐंठने के लिए सदैव अपमानित किया जाए, इसका मैं समर्थक नहीं, इसलिए ब्राह्मणों को सलाह देता हूं कि वो जाति का समर्थन करना छोड़ दें। समता, स्वतंत्रता और भाईचारा ही अंतिम सत्य है, भेदभाव को खत्म होना ही है। दुनिया की कोई ताकत भेदभाव को नहीं रोक सकती है। तो लोग कह रहे हैं कि इक्कीसवीं सदी में जातिवाद खत्म होना चाहिए। लोकतंत्र का जन्मदाता होने का दम भरने वाला अब देश अब डेमोक्रेसी इंडेक्स में संतानवे नंबर पर है। ये जितेंद्र मीना ने ट्वीट किया है। और हजरात हजरात हजरात, खबर है कि कुछ मिनट पहले कनाडा में जातिवाद के खिलाफ कानून बन गया है। BJP के सांसद दिनेश लाल निरहुआ के घर के पास शेड्यूल कास्ट लोगों के साथ मारपीट हुई है। उन पर आरोप है कि वो आरोपियों को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो होली पर बहुत सारे इस तरह के मामले आए थे और ये हैं एक डीएसपी संतोष जिनका सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हो रहा है। आरोप लग रहे हैं निरहुआ पर इस तरह के और लोग सोशल मीडिया पर वायरल कर रहे हैं। उनके घर के पास मारपीट हुई है। उनका लोगों का कहना है कि वो एक आरोपियों, चूँकि आरोपी शेड्यूल कास्ट से हैं तो उनको परेशान किया जा रहा है। इस तरह की लोग खबरें दे रहे हैं, लेकिन अब तक उनके मिली भगत की बात सामने नहीं आई है। कोई वीडियो ऐसा सामने नहीं आया जिससे पुष्टि हो। लेकिन सोशल मीडिया पर लोग वायरल कर रहे थे कि उन्होंने मारपीट की है, ये झूठ खबर है, फेक खबर है। निरहुआ का उसमें कोई हाथ नहीं था, उनके घर के पास एक घटना हुई है। और इनका ये गणित किसी को समझ में आ रहा है, ईबीएस में 418 का मतलब है 10 परसेंट, इक्यावन और ओबीसी को 27, 10 परसेंट का मतलब सोचिए। यूपीएससी इन्फोर्समेंट ऑफिसर में इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के नाम पर परविंदर अंबर ने ट्वीट किया है, बहुत ज़्यादा नौकरियां दी जा रही है। तो नौकरियों में S C S T O B C के साथ लगातार बेईमानी हो रही है और बिहार पुलिस आपकी जेल में जाएगा ये तो सबसे ज़्यादा सोशल मीडिया पर वही मनीष कश्यप का खबर वायरल है। और सोचिए, ये देखिए, ये बड़ी खबर है जो सोशल मीडिया पर आज वायरल है। मैं इसलिए कहता हूँ कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia. ये है मनीष कश्यप की वो तस्वीरें और तमिलनाडु पुलिस उनको ढूंढ रही है, बिहार पुलिस उनको ढूंढ रही है। और एक दुखद खबर है, बहुत ही हिला देने वाली खबर है, दो मासूम बच्चियों के साथ बीभत्स घटना हुई है बिहार में, रेप की घटना हुई है। कहा जा रहा है कि आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। लोग मांग कर रहे हैं कि जो घटना हुई है उसमें आरोपियों को फास्ट ट्रैक कोर्ट में जल्दी से सुनवाई हो और उनको कड़ी से कड़ी सजा दी जाए। आपको बता दूं कि जिस तरह से दक्षिण भारत में रेप की घटना के आरोप में चार लोगों को शूट आउट कर दिया गया था, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि पुलिस वालों ने गलती की थी और सबके खिलाफ जांच हो। भारत में एक जुडिशियल सिस्टम है, जो आरोपी हैं उनको फास्ट ट्रैक कोर्ट में जल्दी से जल्दी सजा मिले। और ये है तमिलनाडु पुलिस सक्रिय है, ये है BJP के प्रवक्ता उमराव जिनको जिनको पुलिस ढूंढ रही है। कपिल मिश्रा फिलहाल मनीष कश्यप, शुभम शुक्ला, प्रशांत और नुपुर शर्मा के राहुल रोशन के पक्ष में दिख रहे हैं। और ये वो तमाम लोग हैं जो अफवाह फैला रहे थे, टूल किट थे, जिससे BJP को फ़ायदा होता है। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। मैं फिर कह रहा हूँ, पत्रकार के तौर पे हमारी जिम्मेदारी है खबर देना, खबर का विश्लेषण करना और आपको सबसे सटीक खबर देना, चाहे वो किसी तरह के भेदभाव उसके खिलाफ खड़ा होना और किसी को बायस्ड होकर जाति या धर्म की वजह से अगर आप टारगेट कर रहे हैं तो फिर आप पत्रकार नहीं हैं। जो सच है वही आप बोलिए।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।